purane phone के WhatsApp को नए फ़ोन पे कैसे transfer करेंगे, WhatsApp के जो मैसेज वगैरह हैं आपके पुराने वाले मोबाइल में, पुराने फ़ोन में, उसको आप नए वाले फ़ोन पे कैसे transfer करेंगे, इस video में हम आपको बताने वाले हैं। इस video में हम आपको एक बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान trick बताने वाले हैं। बस आप trick को ध्यान से समझिएगा और आप अपने फ़ोन पे करिएगा। आप बड़ी आसानी से अपने पुराने फ़ोन के WhatsApp और WhatsApp के सारे मैसेज आप नए फ़ोन पे transfer कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको सबसे पहले एक सेटिंग कर लेना है। आप जब भी आप अपना WhatsApp transfer करें, WhatsApp transfer करने से पहले एक आपको सेटिंग कर लेना है, वरना आपके फ़ोन पे trick वर्क नहीं करेगी। तो सेटिंग ये करना है कि आपने जो नया वाला मोबाइल लिया हुआ है, उस मोबाइल में आपने जो ईमेल आईडी लॉगिन की है, ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के जो आपने लॉगिन किया हुआ है, वही ईमेल आईडी आपको अपने पुराने वाले फ़ोन पे लॉगिन करना कर लेना है। और अगर आपने अभी अपनी ईमेल आईडी वहाँ पे नहीं डाली है नए वाले फ़ोन पे, तो आप पुराने फ़ोन की ही कोई भी ईमेल आईडी जो आपके पुराने वाले फ़ोन में चल रही है, वही ईमेल आईडी आप नए वाले फ़ोन पे आप लॉगिन कर लें। ईमेल आईडी लॉगिन करने के लिए सिंपली आप अपने पुराने वाले फ़ोन पे या नए वाले फ़ोन पे, जिस जिस भी फ़ोन पे आप ईमेल आईडी लॉगिन करिएगा, तो लॉगिन करने के लिए आप अपना ईमेल वाला इस तरीके से ऐप ओपन करिएगा। इसके बाद ऊपर प्रोफाइल पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे क्लिक क्लिक करने के बाद नीचे तरफ आपको ऐड अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, ऐड अनदर अकाउंट पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आप गूगल ऑप्शन सेलेक्ट करिएगा। तो जैसे आप गूगल ऑप्शन सेलेक्ट करिएगा तो आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से आएगा। देखिए, तो आपको अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से डालने के लिए आएगा। ईमेल आईडी डालिएगा, इसके बाद पासवर्ड डालिएगा। तो आपके अगर आप पुराने फ़ोन की ईमेल आईडी नए फ़ोन पे भी लॉगिन कर रहे हैं तो भी हो जाएगा, या आप अगर नए वाले फ़ोन में अगर ईमेल आईडी आपने डाली है उसको पुराने वाले फ़ोन में लॉगिन करना है तो भी इस तरीके से आप लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद सिंपली अब आपको जो सेटिंग करनी है अपना WhatsApp transfer करने की। तो WhatsApp transfer करने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, अपना सबसे पहले पुराने फ़ोन का WhatsApp इस तरीके से आपको ओपन करना है। WhatsApp ओपन करने के बाद ऊपर देखिए यहाँ पे आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक कीजिए और इसके बाद नीचे सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, सेटिंग पे क्लिक कीजिए। सेटिंग में जैसे क्लिक कीजिएगा तो इसके बाद यहाँ पे नीचे तरफ आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। देखिए आपको आपको चैट का ऑप्शन मिलेगा, आप चैट वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिए और इसके बाद नीचे तरफ देखिए आपको चैट बैकअप का ऑप्शन मिलेगा, चैट बैकअप पे आपको क्लिक करना है। इसको करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से आएगा। यहाँ पे नीचे तरफ देखिए आपको backup up to Google Drive का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक क्लिक करना है और इसके बाद only when I tap backup पे क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से जैसे यहाँ पे करिएगा तो आपको ईमेल आईडी सेलेक्ट करने के लिए आएगा। अब आप वो ईमेल आईडी आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है जो आपने अपने नए वाले फ़ोन पे आपने लॉगिन की हुई है, वही ईमेल आईडी आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। जैसे देखिए हमने यहाँ पे अपनी वो ईमेल आईडी यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर दिया है। सिलेक्ट करने के बाद ये ये देखिए सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। नीचे एक और आपको सेटिंग मिलेगी बैकअप अप यूजिंग सेलुलर का। अगर आपके फ़ोन में ये बंद है तो इसको आपको ऑन कर लेना है। इसके बाद बैकअप अप जो ये वाला जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे क्लिक कीजिएगा कुछ इस तरीके से आएगा। आपकी जो बैकअप की जो प्रोसेस थी देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी।
ये आप देख सकते हैं आपकी यहाँ पे बैकअप की जो प्रोसेस वो यहाँ से देखिए कुछ इस तरीके से कंप्लीट हो जाएगी। तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेना है, ये प्रोसेस आपको यहाँ से कंप्लीट हो जाने देनी है। इसके बाद नए वाले फ़ोन पे आपको क्या करना है मैं अभी बता रहा हूँ, ये प्रोसेस आपको कंप्लीट हो जाने देना है। तो आप देख सकते हैं हमारा जो बैकअप था वो हमारा बैकअप यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। बैकअप की जो प्रोसेस थी यहाँ पे हमको पाँच से सात मिनट का टाइम लगा है। तो ये हमारा बैकअप कंप्लीट हो गया है। बैकअप कंप्लीट होने के बाद देखिए जब आपका यहाँ पे हंड्रेड परसेंट पूरा हो जाए, तो पूरा होने के बाद अब आपको यहाँ से बैक होकर के जाना है। यहाँ पे आपको एक बात ज़रूर ध्यान रखना है, आपकी यहाँ पे जो ईमेल आईडी नीचे दिखा रही है यही ईमेल आईडी आपके नए वाले फ़ोन पे भी लॉगिन होनी चाहिए। मैं आपको स्टार्टिंग में भी बताया था। इतना करने के बाद अब आप यहाँ से बैक होकर के जाएंगे। अब आपका यहाँ पे काम ख़त्म हो गया है। अब आप, अब आपको अपना जो नया वाला फ़ोन है वो नए वाले फ़ोन पे आपको जाना है। नए वाले फ़ोन पे आपको जाने के बाद सिंपली आपको अपना जो WhatsApp है, देखिए अपना WhatsApp नए वाले फ़ोन पे प्ले स्टोर में जा करके इस तरह से आपको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद इसको आपको प्ले स्टोर में जब आप इंस्टॉल करेंगे तो कुछ इस तरीके से इंस्टॉल होने के बाद आएगा। इसको आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको भाषा सेलेक्ट करने के लिए आएगा। आप अपना भाषा सेलेक्ट करिए। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कीजिए। नीचे यहाँ पे आपको एग्री एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपको वो नंबर डालना है जो आपके पुराने वाले फ़ोन पे जिस नंबर से WhatsApp चल रहा था वही नंबर आपको यहाँ पे डालना है। तो चलिए हम अपना वो नंबर डाल देते हैं जो हमारे पुराने वाले फ़ोन में जिस नंबर से WhatsApp चल रहा था वही मोबाइल नंबर हम यहाँ पे डाल देते हैं। यहाँ पे डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके से आएगा। इसके बाद हम यहाँ पे एस पे क्लिक करेंगे। एस पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको आएगा कंटिन्यू का वेरीफाई अनदर वे के। हम यहाँ पे अगर हमारा सिम इसी फ़ोन में लगा हुआ है तो हम यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अगर हमारा सिम नहीं लगा हुआ तो वेरीफाई अनदर वे पे क्लिक करेंगे। जैसे वेरीफाई अनदर वे पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सेंड एसएमएस का आएगा। सेंड एसएमएस पे क्लिक करेंगे। जैसे सेंड एसएमएस पे क्लिक करेंगे तो उस नंबर पे एक एसएमएस जाएगा। सिंपली वो एसएमएस आपको यहाँ पे एसएमएस में एक कोड जाएगा। वो कोड आपको यहाँ पे देखिए इस तरीके से कोड आएगा। वो कोड यहाँ पे आपको डालना है अपने नए वाले WhatsApp में। इस तरीके से इसको डालने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा। जैसे यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा तो आपको अलाउ के लिए आएगा। जितनी बार भी अलाउ मांगे सिंपली आपको यहाँ पे अलाउ कर देना है। अब ये आपको यहाँ पे कुछ ध्यान देना है। देखिए थोड़ा सा आपको यहाँ पे ध्यान देना है। अलाउ करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन खुल के आएगा लुकिंग फॉर बैकअप का। देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको रिस्टोर और स्किप का आएगा। अब आपको यहाँ पे रिस्टोर पे क्लिक करना है। देखिए ऊपर यहाँ पे आपको आपका जो फाइल का साइज़ दिखा रहा है और आपकी ईमेल आईडी दिखा रही है। हमने आपको जो ईमेल आईडी के बारे में बताया था वो ईमेल आईडी यहाँ पे शो कर रही है। इसके बाद यहाँ पे रिस्टोर पे हम क्लिक करेंगे। जैसे रिस्टोर पे क्लिक करेंगे देखिए नीचे तरफ यहाँ पे आपको प्रिपेयरिंग करके दिखेगा और यहाँ पे ए, कुछ आपको टाइम लगेगा, पाँच से सात मिनट आपके मैसेज के हिसाब से है। जितना ज़्यादा मैसेज होंगे उतना ज़्यादा टाइम लगेगा, तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट कर लेना है। तो हमारी यहाँ पे प्रोसेस देखिए कुछ इस तरीके से स्टार्ट हो गई है। ये आप देख सकते हैं रिस्टोरिंग की प्रोसेस यहाँ पे हमारी कंप्लीट हो गई है और यहाँ पे हमारा देखिए जो फिनिश भी हो गया है। इसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे।
इसको रे नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिख के आ रहा है restore now, your media will be restore in the background when connect to WiFi, okay पे क्लिक कीजिए। इसके बाद देखिए आपकी जो प्रोफाइल वगैरह थी वो यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगी उस पुराने वाले WhatsApp की। इसके बाद यहाँ पे आप अपना नाम डाल सकते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट पे जैसे क्लिक कीजिएगा, नेक्स्ट पे जैसे क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरीके से थोड़ी सी प्रोसेस होगी और आपका जो WhatsApp है देखिए आपका WhatsApp कुछ इस तरीके से अभी ओपन होगा। ये आप देख सकते हैं आपका WhatsApp देखिए कुछ इस तरीके से सारे WhatsApp के मैसेज वगैरह जो थे सब कुछ आपका देखिए वापस से आपके फ़ोन पे नए वाले फ़ोन पे आ चुका।